भारत का भूगोल। भारतीय उपमहाद्वीप को दक्षिण एशिया में एक अति महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। व्यापार और वाणिज्य की दृष्टि से इसकी भौगोलिक स्थिति विश्व के अनुकूल है और ये पूरब तथा पश्चिम से प्रत्यक्षतः संयोजित है। इसके पश्चिम में अरब प्रायद्वीप, अरेबियन पेनिनसुला एवं अफ्रीका महाद्वीप तथा पूरब में म्यांमार, मलेशिया और इंडोनेशिया स्थित हैं। स्वेज नहर मार्ग से होकर यूरोप से इसकी दूरी केवल 7000 किलोमीटर है। इस प्रकार स्वेज नहर मार्ग एवं आशा अंतरीप से उत्तरी अमेरिका एवं दक्षिणी अमेरिका से भी इसका संपर्क है। विश्व के तृतीय विशालतम महासागर हिंद महासागर का नामकरण भी इसी के नाम पर किया गया है। इसका एक विशिष्ट भौगोलिक अस्तित्व है, जिसे हिमालय, किरथार, सुलेमान, हिंदुकुश एवं पूर्वांचल पर्वत श्रृंखलाएँ शेष एशिया से पृथक करती हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान एवं बांग्लादेश हैं, जिनमें भारत विशालतम देश है। भारत पूर्णतया उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। इसका विस्तार आठ डिग्री चार मिनट एवं सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश एवं अड़सठ डिग्री सात मिनट एवं सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य है। इसका विस्तार उत्तर से दक्षिण तक 3214 किलोमीटर एवं पूरब से पश्चिम तक 2933 किलोमीटर है। भौतिक विशेषताएँ। भारत को तीन विशिष्ट भौतिक भागों में बांटा गया है। हिमालय पर्वतमाला इसकी उत्तरी सीमा निर्धारित करती है, जो उत्तर पश्चिम से उत्तर पूरब तक दीवार की तरह विस्तृत है। फिर प्रभावशाली नदी प्रणाली यथा सिंधु, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र के प्रवहण क्षेत्र से निर्मित उत्तर का विशाल मैदान है। इसके निम्न भाग में प्रायद्वीपीय भारत के दक्कन का पठार है, जो भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा एवं प्राचीन भूभाग है। इसमें प्राचीन काल के चट्टानी खंड पाए जाते हैं। उत्तर की विशाल पर्वतीय दीवार। भारत की उत्तरी सीमा चाप के आकार के 3600 किलोमीटर लंबे कराकोरम तथा हिमालय की हिमाच्छादित पर्वत श्रृंखलाओं से घिरी हुई है। इसकी चौड़ाई 150 से 400 किलोमीटर के मध्य है। कराकोरम पर्वत श्रृंखला का विस्तार उत्तर पश्चिम में पामीर के पठार से एवं दक्षिण पूरब में जम्मू कश्मीर से सिंधु घाटी तक है। विश्व की द्वितीय उच्चतम पर्वत चोटी केटू गॉडविन ऑस्टिन, जो 8611 मीटर ऊँची है, इसी पर्वत श्रृंखला में है। सुप्रसिद्ध बाल्टोरो एवं सियाचिन हिमनद इसी पर्वत श्रृंखला में अवस्थित हैं। कराकोरम के दक्षिण में लद्दाख क्षेत्र है एवं और नीचे दक्षिण की ओर जास्कर पर्वतमाला है। ये दोनों जम्मू कश्मीर में स्थित हैं।
हिमालय भारत के उत्तर में लगभग 2500 किलोमीटर लंबी सतत पर्वतीय दीवार का निर्माण करता है, जो पश्चिम में सिंधु से पूरब में ब्रह्मपुत्र तक फैली हुई है। इसे पश्चिमी, मध्य एवं पूर्वी हिमालय में विभाजित किया जा सकता है। पश्चिमी हिमालय जम्मू कश्मीर एवं हिमाचल प्रदेश को घेरता है। मध्य हिमालय उत्तरी उत्तर प्रदेश एवं नेपाल तक विस्तृत है। पूर्वी हिमालय पश्चिम बंगाल के उत्तरी भाग को घेरता है एवं सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश में फैला हुआ है। हिमालय की मुख्यतः तीन समानांतर श्रेणियाँ हैं, यथा हिमाद्री, हिमाचल तथा शिवालिक। हिमाद्री अथवा बृहद हिमालय इसकी सबसे उत्तरी श्रृंखला है, जो तिब्बत के पठार के कगार पर अवस्थित है। ये सर्वोच्च पर्वत श्रृंखला है, जिसकी समुद्र तल से औसत ऊंचाई लगभग 6000 मीटर है। विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर, जो नेपाल में है, इसी बृहद हिमालय से संबद्ध है। कंचनजंगा आठ मीटर, नंगा पर्वत 8126 मीटर एवं नंदा देवी 7817 मीटर वृहद हिमालय की भारत में सर्वोच्च चोटियाँ हैं। हिमाद्री के दक्षिण में हिमाचल श्रेणी है, जिसे मध्य हिमालय या लघु हिमालय के नाम से जाना जाता है। इसकी समुद्र तल से औसत ऊंचाई 3700 से 4500 मीटर के मध्य है। पर्वतीय चोटियों, घाटियों तथा विच्छिन्न उच्च भूभागों से भरी इस हिमाचल श्रेणी में कई महत्वपूर्ण पर्वतीय पर्यटन स्थल हैं। भारत का आकर्षण कश्मीर एवं कुल्लू कांगड़ा घाटी एवं नेपाल की राजधानी काठमांडू इसी श्रेणी में है। शिमला, मसूरी, नैनीताल एवं दार्जिलिंग के चर्चित पर्वतीय स्थल हिमालय की इसी हिमाचल श्रेणी पर अवस्थित हैं। शिवालिक श्रेणी हिमालय की सबसे दक्षिणी श्रेणी है, जो हिमालय पर्वत श्रेणी में निम्नतम है तथा जिसकी औसत ऊंचाई समुद्र तल से 900 से 1200 मीटर के बीच है। मुलायम चट्टानों और कीचड़ से निर्मित ये पर्वत श्रृंखला असतत है, जो गंगा के मैदानी भाग के उत्तरी किनारों से होती हुई पूरब में मुख्य पर्वत श्रृंखलाओं में मिल जाती है। यद्यपि अपनी उत्तुंग श्रृंखलाओं के कारण हिमालय भारत की उत्तरी सीमा को अलंघ्य अवरोध प्रदान करता है, तथापि इन पर्वत श्रेणियों के मध्य कुछ दरारें भी हैं, जो उच्च पर्वतों के पार जाने के लिए प्राकृतिक मार्ग प्रदान करती हैं। इन दरारों को दर्रे यानी पासेस भी कहा जाता है। ये दर्रे सदियों से न केवल पारंपरिक व्यापारिक मार्ग रहे हैं, बल्कि विदेशी आक्रमणकारियों के लिए सुगम मार्ग भी बने हैं और इस प्रकार इन दर्रों ने भारत के इतिहास को भी अत्यधिक प्रभावित किया है। हिमालय के कुछ प्रमुख दर्रे हैं खैबर, बोलन, शिपकिला, नाथुला, बोमडीला, जेलेपला। भारत के उत्तर पूर्वी भाग में पूर्वांचल पर्वत श्रेणी है। इसके उत्तरी हिस्से में पटकई बुम एवं नागा पहाड़ियाँ हैं। दक्षिणी हिस्से में मीजो एवं लुशाई पहाड़ियाँ हैं तथा मध्य भाग में गारो, खासी एवं जैंतिया पहाड़ियाँ हैं। ये पर्वत श्रेणियाँ हिमालय की तरह न तो ऊँची हैं, न ही दर्शनीय। उत्तरी भारत का विशाल मैदान। एक ओर जहाँ भारत में विश्व की उच्चतम एवं दर्शनीय पर्वतमालाएँ हैं, वहीं दूसरी ओर सौभाग्य से इसके पास विश्व के विशाल एवं उपजाऊ मैदान भी हैं। हिमालय की तराई तथा प्रायद्वीपीय पठार के बीच के क्षेत्र में गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र एवं उनकी सहायक नदियों द्वारा जलोढ़ मिट्टी भर देने से विशाल उपजाऊ मैदान का निर्माण हुआ है। पश्चिम में सतलज के किनारे से पूरब में ब्रह्मपुत्र तक इसका विस्तार लगभग 250 किलोमीटर है। सिंधु के प्रवहण क्षेत्र का अधिकांश भाग पाकिस्तान में है, परंतु इसका एक भाग पंजाब एवं हरियाणा में भी है। गंगा ब्रह्मपुत्र प्रवहण क्षेत्र उत्तरी भारत के अधिकांश राज्यों में स्थित है। उत्तरी भारत के विशाल मैदान की सर्वोत्तम विशेषता उसकी चरम क्षैतिजता है। सिंधु तथा गंगा ब्रह्मपुत्र प्रवहण क्षेत्रों में पृथक करने वाले जल विभाजक के अतिरिक्त अन्य कोई भौगोलिक अंतर नहीं है। ये विभाजक दिल्ली एवं अंबाला से गुजरने वाली अरावली पर्वत श्रेणी की संकीर्ण श्रेणियों से निर्मित है। जल विभाजक की औसत ऊंचाई लगभग 300 मीटर है एवं ये उन दोनों प्रवहण क्षेत्रों को निरंतरता प्रदान करता है। पृष्ठ सत्तर, फिर भी इस मैदान का विभाजन दो भागों में किया जा सकता है। पहला, उच्च भूमि मैदान, ये बाढ़ स्तर से ऊँचा होता है एवं पुराने जलोढ़ों से निर्मित होता है। ये मैदान भांगर यानी बांगर कहलाता है। दूसरा, निम्न भूमि मैदान। इस क्षेत्र की गणना नवीनतम कछारी भागों के रूप में की जाती है। यहाँ प्रतिवर्ष बाढ़ का पानी पहुँचता है एवं नई जलोढ़ मिट्टी की परत छोड़ जाता है। अतः ये क्षेत्र काफ़ी उपजाऊ होता है। इसे खादर मैदान भी कहा जाता है। विशाल मैदान का जल प्रवाह। सिंधु तथा गंगा ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली दोनों मिलकर उत्तरी भारत के विशाल मैदान का निर्माण करती हैं। सिंधु पार हिमालयी नदी है। इसका उद्गम स्थल हिमालय के परे तिब्बत में है एवं ये पाकिस्तान में प्रवाहित होती है। इसकी सहायक नदियों में झेलम एवं चेनाब भी पाकिस्तान में प्रवाहित होती हैं, जबकि रावी भारत में कुछ दूरी तय कर पाकिस्तान में प्रवाहित होती है। केवल दूसरी पार हिमालयी एवं सिंधु की सहायक नदी सतलज का अधिकांश प्रवाह क्षेत्र भारत में है, जबकि इसकी एक सहायक नदी ब्यास भारत के मैदानी भागों में प्रवाहमान है। इस प्रकार सिंधु प्रवहण क्षेत्र का एक लघु भाग ही भारत के उत्तरी मैदान, हरियाणा एवं पंजाब में विद्यमान है।
गंगा ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली उत्तरी भारत के विशाल मैदान के अधिकांश भाग का निर्माण करती है। ये भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र के एक चौथाई भाग में विद्यमान है। गंगा हिमालय के गंगोत्री हिमनद यानी ग्लेशियर से निकलती है। यमुना एवं सोन नदियाँ गंगा के दाहिने तट पर मिलती हैं। इसके बाएँ तट पर मिलने वाली नदियाँ हैं गोमती, घाघरा, गंडक एवं कोसी। यमुना हिमालय के यमुनोत्री हिमनद से निकलती है, परंतु इसकी महत्वपूर्ण सहायक नदियाँ यथा चंबल, बेतवा एवं केन मालवा के पठार से निकलती हैं। फरक्का के पश्चात गंगा की मुख्य धारा बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहाँ इसे पद्मा नदी कहा जाता है। बंगाल की खाड़ी में गिरने से लगभग 80 किलोमीटर पहले पद्मा नदी में पार हिमालयी नदी ब्रह्मपुत्र, जिसका उद्गम स्थल तिब्बत स्थित मानसरोवर झील है, मिलती है। इस प्रकार दोनों मिलकर भारत बांग्लादेश क्षेत्र में विश्व का विशालतम एवं संभवतः सबसे उर्वर डेल्टा का निर्माण करती हैं। फरक्का से अलग करने वाली गंगा की एक पृथक धारा दक्षिण की ओर पश्चिम बंगाल में बहती है, जो हुगली नदी के नाम से जानी जाती है। ये विभिन्न धाराओं में टूटकर कोलकाता के बाद बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। उत्तरी भारत का विशाल मैदान काफ़ी उर्वर एवं कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होने के कारण भारत का अन्न भंडार है। चावल, गेहूँ, ज्वार, बाजरा आदि खाद्यान्न फ़सलों के अतिरिक्त ये क्षेत्र गन्ना, तिलहन, जूट आदि नकदी फ़सलें भी पैदा करता है। इस क्षेत्र में सघन जनसंख्या पाई जाती है एवं यहाँ बहुतेरे उद्योग धंधे स्थापित किए गए हैं। प्रायद्वीपीय भारत का विशाल पठार। उत्तरी भारत के विशाल मैदान के दक्षिण में प्रायद्वीपीय भारत का प्राचीन भूखंड अवस्थित है, जो कठोर कायांतरित चट्टानों से निर्मित है। इसे प्रायद्वीपीय भारत का पठार कहा जाता है। इसके दो विशिष्ट भाग हैं, यथा मालवा का पठार एवं दक्कन का पठार। मालवा का पठार जो प्रायद्वीपीय भारत के पठार का उत्तरी भाग है, उत्तर पश्चिम में अरावली एवं दक्षिण में विंध्य पर्वतमाला से घिरा हुआ है। ये दोनों प्राचीन पर्वत पठार के तीक्ष्ण किनारों का निर्माण करते हैं। त्रिभुजाकार मालवा के पठार का तीसरा किनारा, जो पश्चिम से पूरब की ओर विस्तृत है, गंगा के मैदान की ओर ढलवां होता जाता है एवं उसी में मिल जाता है। नर्मदा नदी घाटी मालवा के पठार की दक्षिणी सीमा का निर्माण करती है, जबकि इसका पूर्वी विस्तार दक्षिणी उत्तर प्रदेश में बुंदेलखंड एवं बघेलखंड तथा झारखंड में छोटा नागपुर का निर्माण करता है। इस भाग की अधिकांश नदियाँ उत्तर दिशा में यमुना नदी की ओर बहती हैं। मालवा के पठार का उत्तर पूर्वी हिस्सा, जिसे छोटा नागपुर का पठार कहा जाता है, भारत का सबसे समृद्ध खनिज उत्पादक क्षेत्र है।
दक्कन का पठार, जो मोटे तौर पर त्रिभुजाकार है, उत्तर में सतपुड़ा पहाड़ियों से लेकर दक्षिण के अंतिम सिरे कन्याकुमारी तक विस्तृत है। इसका अंत हिंद महासागर में होता है। पठार के पश्चिमी किनारे पर सह्याद्री, नीलगिरी, अन्नामलाई एवं इलायची की पहाड़ियाँ अवस्थित हैं, जिसे सामान्य रूप से पश्चिमी घाट के रूप में भी जाना जाता है। अरब सागर के तट पर पश्चिमी घाट की औसत ऊंचाई दक्षिण की ओर बढ़ती जाती है। प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च चोटी केरल में स्थित अनाईमुदी है, जिसकी ऊंचाई दो मीटर है। नीलगिरी पर उडगमंडलम पूर्व में ऊटी नाम का अति महत्वपूर्ण पर्वतीय पर्यटन स्थल अवस्थित है। पश्चिमी घाटों से दक्कन पठार का ढाल पूरब की ओर अग्रसर होता है, जो बंगाल की खाड़ी तक जाता है। दक्कन के पठार का पूर्वी किनारा कम स्पष्ट है, क्योंकि पूर्वी घाट में असतत महेंद्रगिरी नामक निम्न पहाड़ियाँ हैं। दक्कन के पठार की सभी बड़ी नदियाँ यथा महानदी, गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी पश्चिम से पूरब की ओर प्रवाहित होती हैं, जो पूर्वी घाट की इन निम्न असतत श्रृंखलाओं से गुजरती हुई बंगाल की खाड़ी में विलीन हो जाती हैं। केवल नर्मदा एवं ताप्ती ही ऐसी दो बड़ी नदियाँ हैं जो पूरब से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं एवं अरब सागर में गिरती हैं। विशाल पठार के उत्तर पश्चिमी भाग का निर्माण लावा प्रवाह अथवा आग्नेय चट्टानों यथा बसाल्ट से हुआ है। इसे दक्कन ट्रैप भी कहा जाता है। सैकड़ों मीटर मोटी इन चट्टानों का विस्तार संपूर्ण महाराष्ट्र तथा गुजरात और मध्य प्रदेश के कुछ भागों में है, जिसके कारण घनी काली मिट्टी का प्रसार इन क्षेत्रों में पाया जाता है। ये मिट्टी काली या रेगर मिट्टी कहलाती है। ये मिट्टी मुख्यतः कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त है। परिणामतः ये क्षेत्र भारत में कपास उत्पादन में अग्रणी है। विशाल पठार के कई भागों में खनिज संपदा का भी विपुल भंडार है। कोलार की प्रसिद्ध सोना खान, तमिलनाडु एवं झारखंड के यूरेनियम भंडार, उत्तर पूरब के मैंगनीज, लौह अयस्क एवं तांबे के भंडार विशाल पठार के क्षेत्रों में अवस्थित हैं। राजस्थान का विशाल मरुस्थल। मालवा पठार के उत्तर पश्चिम में थार मरुस्थल अवस्थित है। रेत से निर्मित इस मरुस्थल के मध्य कहीं कहीं चट्टानी शैल एवं जलहीन घाटियाँ मिलती हैं। इसका उद्गम अरावली पर्वत श्रेणी के पश्चिम से होता है, जो पाकिस्तान के अंदर तक फैला हुआ है। मरुस्थल अंतर्देशीय प्रवाह प्रणाली का क्षेत्र होता है, क्योंकि इससे होकर प्रवाहित होने वाली नदियाँ या तो खारे पानी की झीलों, सॉल्ट लेक्स में प्रवाहित हो जाती हैं या रेत में विलीन हो जाती हैं।
केवल लूनी नदी कच्छ के रन में प्रवाहित होती है। मरुस्थलीय जलवायु शुष्क एवं मानव जीवन के लिए अनुपयुक्त होती है। इसके परिणाम स्वरूप इस क्षेत्र में विरल जनसंख्या दृष्टिगोचर होती है। तटीय मैदान। प्रायद्वीपीय पठार के दोनों ओर, पश्चिम और पूरब में, अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी के किनारे किनारे संकीर्ण तटीय मैदान स्थित हैं। पश्चिमी तटीय मैदान पश्चिमी घाट एवं अरब सागर के मध्य स्थित है। पश्चिमी तटीय मैदान का दक्षिणी भाग, जिसे मालाबार तट कहा जाता है, संकीर्ण एवं विषम है। ये विभिन्न धाराओं एवं नदियों के प्रवाह से क्रमिक रूप में विच्छेदित होता जा रहा है। इसमें लैगून एवं अन्य उच्च सामुद्रिक किनारे पाए जाते हैं। पश्चिमी तटीय मैदान का उत्तरी भाग कोंकण तट उत्तर की ओर चौड़ा होता जाता है एवं गुजरात के मैदान को घेरता है। बंगाल की खाड़ी एवं पूर्वी घाट के मध्य स्थित पूर्वी तटीय मैदान चौड़ा एवं सम है। इसमें कृष्णा, कावेरी, महानदी एवं गोदावरी नदियों द्वारा निर्मित कुछ उर्वर एवं सजल डेल्टा हैं। पूर्वी तटीय मैदान का दक्षिणी भाग कोरोमंडल तट एवं इसका उत्तरी भाग उत्तरी सरकार के नाम से जाना जाता है। पूर्वी घाट की मिट्टियाँ गहरी एवं उर्वर हैं। भारतीय द्वीप। मुख्य भूभाग के अतिरिक्त भारत में द्वीपों के दो समूह हैं, यथा अंडमान एवं निकोबार तथा लक्षद्वीप समूह, जो क्रमशः बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर में अवस्थित हैं। पृष्ठ इकहत्तर, इस पृष्ठ पर विज्ञापन दिया गया है। पृष्ठ बहत्तर, अंडमान एवं निकोबार ऐसे द्वीपों के समूह हैं जिनमें कुछ द्वीप बहुत छोटे एवं जनविहीन हैं। द्वीपों का उत्तरी समूह अंडमान कहलाता है, जिसमें 204 द्वीप हैं एवं 19 द्वीपों का दक्षिणी समूह निकोबार कहलाता है। दोनों समूह एक साथ मिलकर अंडमान एवं निकोबार संघ शासित प्रदेश कहलाता है, जिसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। लक्षद्वीप में 27 प्रवाल हैं, जो अरब सागर में बिखरे हुए हैं। ये केरल तट से करीब 300 किलोमीटर पश्चिम में स्थित हैं। घोड़े की नाल व अंगूठी के आकार के इन द्वीपों में एक भी कुछ किलोमीटर से ज़्यादा लंबा एवं चौड़ा नहीं है। 27 में से 17 द्वीप जनविहीन हैं। कावाराती द्वीप संघ शासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजधानी है। जलवायु संबंधी विषमता। भारत के विशाल आकार एवं अनुपम भौगोलिक संरचना के कारण यहाँ की जलवायु में विषमता पाई जाती है। राजस्थान एवं उत्तर पश्चिम पंजाब के कुछ हिस्सों में गर्मी के समय में दोपहर बाद कभी कभी तापक्रम 55 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है एवं शरद की रात में कभी कभी कारगिल के ठंडे क्षेत्र में तापक्रम माइनस पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर जाता है। इसी प्रकार 1080 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा के कारण मौसिनराम विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र माना जाता है, जबकि पश्चिमी राजस्थान के शुष्क प्रदेश मात्र 13 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा प्राप्त करते हैं।
इन दो चरम स्थितियों के मध्य सामान्य जलवायु के अन्य क्षेत्र भी हैं। ये असामान्य स्थितियाँ भारत को विषम जलवायु का देश बनाती हैं। कर्क रेखा भारत को दो बराबर भागों में विभक्त करती हैं। दक्षिणी भारत उष्ण कटिबंध में पड़ता है, जबकि उत्तरी भारत उपोष्ण कटिबंध में। परिणामतः भारत के कुछ उच्च अक्षांशों के क्षेत्रों को छोड़कर पूरे क्षेत्र में उच्च तापक्रम पाया जाता है। पूर्वी अफ्रीका, ईरान, मध्य एशिया एवं तिब्बत की तापक्रम एवं दबाव संबंधी स्थिति भी मानसून के व्यवहार को प्रभावित करती हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के अन्य क्षेत्रों की मौसमी स्थिति हिंद महासागर एवं चीन सागर भारत के कई क्षेत्रों के मौसम को प्रभावित करते हैं। वायुधाराओं यानी जेट स्ट्रीम का भी भारत के मौसम पर प्रभाव पड़ता है। भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक मानसूनी हवाएँ हैं। इसके दो प्रकार हैं, उत्तरी पूर्वी मानसून एवं दक्षिण पश्चिम मानसून। उत्तर पूर्वी मानसून को आमतौर पर शीत मानसून कहा जाता है। मौसम की विविधता सर्वाधिक व्यापक रूप में शीत तथा ग्रीष्म काल में बहने वाली मानसूनी हवाओं के परिवर्तित होने पर दिखाई देती है। लगभग संपूर्ण देश पर मानसूनी पवनों के प्रभाव के कारण भारत में स्पष्ट रूप से चार ऋतुएँ पाई जाती हैं। इन ऋतुओं का परिवर्तन मानसूनी पवनों द्वारा अपनी दिशा परिवर्तित करने के साथ चक्रवत होता रहता है। ये चार ऋतुएँ इस प्रकार हैं। पहला, शीत ऋतु, दिसंबर से फरवरी तक। दूसरा, ग्रीष्म ऋतु, मार्च से मई तक। तीसरा, दक्षिण पश्चिम मानसून या वर्षा ऋतु, जून से सितंबर तक। चौथा, मानसून का निवर्तन या शरद ऋतु, अक्टूबर से नवंबर तक। शीत ऋतु दिसंबर में प्रारंभ होकर शीत ऋतु जनवरी में अपनी चरम स्थिति पर रहती है। दक्षिण से उत्तर की ओर तापक्रम में कमी होती जाती है। आमतौर पर दिन साफ़ एवं प्रकाशमान होता है, जबकि रातें ठंडी होती हैं। शरद ऋतु की सुहावनी जलवायु दिसंबर तथा जनवरी में पश्चिमी चक्रवातों के आगमन से कुछ दिन के लिए बदल जाती हैं। तूफानों से होने वाली हल्की वर्षा से इन दिनों ठंड बढ़ जाती है। ग्रीष्म ऋतु, मार्च एवं मई के मध्य की अवधि बढ़ते तापक्रम एवं घटते वायुदाब की अवधि है, क्योंकि घने ताप का बंद दक्षिण से उत्तर हो जाता है। मार्च में विंध्य के दक्षिण में दिन का तापक्रम 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। अप्रैल में गुजरात एवं मध्य प्रदेश का तापक्रम तापबंध के और उत्तर स्थानांतरित होने के कारण उत्तर भारत का तापक्रम सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। मई में ये तापक्रम 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक हो जाता है। इस तापमान में वृद्धि के कारण उत्तरी भारत में निम्न वायुदाब की स्थिति बनने लगती है तथा थार पर मिलने वाला न्यूनतम वायुदाब का क्षेत्र छोटा नागपुर के पठार पर फैल जाता है। अतः स्थानीय एवं सागरीय आर्द्र हवाओं का संचरण इस ओर होने लगता है एवं प्रबल स्थानीय तूफानों का जन्म होता है।
कभी कभी मूसलाधार वर्षा के साथ साथ ओले पड़ने लगते हैं। केरल एवं तटीय मैदान मानसून पूर्व वर्षा प्राप्त करते हैं, जिसे आम्र वर्षा कहा जाता है। असम एवं बंगाल में भी इस ऋतु में वर्षा होती है, लेकिन उत्तर पश्चिमी भारत लगभग शुष्क रहता है। दक्षिण पश्चिम मानसून या वर्षा ऋतु। जून के आरंभ में उत्तर पश्चिमी मैदान में निम्न दाब का क्षेत्र काफ़ी प्रबल हो जाता है, जो दक्षिण पश्चिम वर्षा को आकर्षित करता है। दक्षिण पश्चिम मानसून चमक एवं गर्जन के साथ अकस्मात या आ टपकता है एवं करीब एक माह की अवधि में पूरे देश में फैल जाता है। दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत हिंद महासागर से होती है एवं ये जून से सितंबर तक भारतीय भूखंड पर बहता है। अत्यधिक ताप के कारण भारत के उत्तरी मैदान में निम्न वायु दाब का क्षेत्र बन जाता है, परंतु समुद्री क्षेत्र में कम तापक्रम एवं उच्च वायु दाब का केंद्र बनता है। इसके परिणाम स्वरूप हिंद महासागर के उच्च दाब वाले क्षेत्र से उत्तरी भारत के मैदान के निम्न दाब वाले क्षेत्र की ओर वर्षा के रूप में मानसूनी हवाएँ चलने लगती हैं। भूमध्य रेखा के दक्षिण से शुरू होने वाली दक्षिण पूर्व व्यापारिक हवाएँ भी उत्तरी हिंद महासागर की जलवायु प्रणाली में शामिल हो जाती हैं एवं भारत की ओर मुड़ जाती हैं। प्रायद्वीपीय भारत का भूभाग इस दक्षिण पश्चिम मानसून को दो शाखाओं यथा अरब सागर शाखा एवं बंगाल की खाड़ी शाखा में विभाजित करता है। अरब सागर से चलने वाला मानसून पश्चिमी घाटों से टकराकर भारी वर्षा करता है। घाटों को पार कर ये हवाएँ दक्कन के पठार एवं मध्य प्रदेश की ओर बढ़ती हैं, जहाँ ये बंगाल की खाड़ी से चलने वाली हवाओं से मिल जाती हैं। अरब सागरीय मानसून का दूसरा भाग सौराष्ट्र एवं कच्छ के तटों एवं अरावली की पहाड़ियों को पार कर पंजाब एवं हरियाणा पहुँचता है। ये हवाएँ भी बंगाल की खाड़ी से चलने वाली मानसूनी हवाओं से मिलती हैं एवं पश्चिमी हिमालय में भारी वर्षा करती हैं। दक्षिणी बंगाल की खाड़ी से चलने वाली मानसूनी हवाएँ मूलतः म्यांमार यानी बर्मा की ओर बढ़ती हैं, परंतु इन हवाओं का एक भाग अरकान पहाड़ियों से टकराकर पश्चिम की ओर अपना मार्ग बदल देता है एवं गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी में पहुँचता है। वहाँ उत्तर पूर्वी पहाड़ियों से टकराकर पश्चिम बंगाल में भारी वर्षा करता है। इससे उत्तरी मैदानी भागों, उप हिमालयी क्षेत्र एवं अन्य सटे राज्यों में भी वर्षा होती है। तमिलनाडु के पूर्वी तट को छोड़कर मानसून ऋतु में पूरे देश में अच्छी वार्षिक वर्षा होती है, परंतु वर्षा का वितरण हर क्षेत्रों में समान नहीं होता, क्योंकि दूरी बढ़ने के साथ साथ मानसूनी हवाएँ कमज़ोर होती जाती हैं। इस प्रकार कोलकाता में 120 सेंटीमीटर, पटना में 102 सेंटीमीटर, इलाहाबाद में इक्यानवे सेंटीमीटर एवं दिल्ली में छप्पन सेंटीमीटर वर्षा होती है।
पश्चिमी हवा का रुख वाला पश्चिमी घाट भारी वर्षा प्राप्त करता है, जबकि दूसरा भाग कम वर्षा प्राप्त करता है। बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न होने वाले चक्रवातीय गर्तों की तीव्रता एवं आवृत्ति तथा उनका भूभाग में प्रवेश वर्षा के भौगोलिक वितरण के लिए उत्तरदायी है। उत्तरी पूर्वी मानसून का निवर्तन या शरद ऋतु। सितंबर मध्य से मानसूनी हवाएँ पंजाब एवं हरियाणा से वापस होने लगती हैं। ये हवाएँ अक्टूबर के अंत में गंगा के डेल्टा में तथा नवंबर के प्रारंभ में प्रायद्वीपीय भारत में पहुँचती हैं। नमी युक्त भूमि एवं आर्द्र वातावरण पीछे छूट जाते हैं। अक्टूबर के मध्य से उत्तरी भारत में तापमान गिरने लगता है। उच्च दैनिक तापक्रम, साफ़ आकाश एवं सुहावनी रातें इस ऋतु के मौसम की विशेषताएँ हैं। तापक्रम में गिरावट जारी रहती है एवं दिसंबर तक शीत ऋतु अपनी चरम स्थिति में पहुँच जाती है। अक्टूबर नवंबर के संक्रमण काल में उत्तर पश्चिमी भारत से निम्न दाब की स्थितियाँ समाप्त हो जाती हैं एवं बंगाल की खाड़ी उनका केंद्र बन जाती है। पृष्ठ तिहत्तर। बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवातीय गर्त दक्षिणी प्रायद्वीप को पार कर जाते हैं एवं तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में भारी वर्षा करते हैं। इस क्षेत्र में इस अवधि में सर्वाधिक वर्षा होती है। उत्तर पूर्व मानसून। ये मानसून दिसंबर एवं फरवरी माह में भारत के उत्तर पश्चिमी भूभाग से हिंद महासागर की ओर बहने वाली हवा है। समुद्री क्षेत्र में बने निम्न दाब के क्षेत्र प्रबल शीत ऋतु के कारण भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग में बने उच्च दाब के क्षेत्रों से हवाओं को आकर्षित करते हैं। ये ठंडी एवं शुष्क हवाएँ गंगा घाटी के निम्न भाग से हिंद महासागर की ओर बढ़ती हैं। बंगाल की खाड़ी से गुजरने वाली हवाएँ नमी युक्त हो जाती हैं एवं तमिलनाडु के तट से टकराकर इस क्षेत्र में शीत वर्षा करती हैं। भूमि संसाधन एवं मुख्य फ़सल। कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। ये लगभग बावन प्रतिशत लोगों को प्रत्यक्ष रोज़गार प्रदान करती है। इसका हिस्सा सकल घरेलू उत्पाद में लगभग पंद्रह प्रतिशत एवं भारतीय निर्यात में लगभग दस प्रतिशत है। भारतीय कृषि में खेती, पशुपालन मत्स्य पालन एवं वानिकी शामिल हैं। भारतीय कृषि सूती वस्त्र उद्योग, जूट एवं चीनी आदि उद्योगों को मज़बूत आधार प्रदान करती है। लाखों लोगों की आमदनी एवं रोज़गार का साधन बनकर ये औद्योगिक उत्पादों को बहुत बड़ा बाज़ार देती है। इसके महत्व को ध्यान में रखते हुए भारतीय आर्थिक विकास की योजनाओं में कृषि को गौरवपूर्ण स्थान प्राप्त है। भूमि संसाधन। भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल लगभग तीन सौ उनतीस मिलियन हेक्टेयर है, लेकिन केवल तिरानवे प्रतिशत भूभाग 305 मिलियन हेक्टेयर की ही सांख्यिकीय सूचना उपलब्ध है।
आधे से अधिक भूभाग लगभग इक्यावन प्रतिशत कृषि कार्य में व्यवहृत है, जबकि विश्व का औसत 11 प्रतिशत भूभाग का ही उपयोग होता है। हमारे कृषक परिश्रमी हैं एवं वर्ष में दो फ़सलों का उत्पादन करते हैं, जबकि अन्य देशों में एक फ़सल की उपज लेने का प्रचलन है। भारतीय वन सर्वेक्षण 2015 के अनुसार देश के 24.16 प्रतिशत भूभाग पर वन है। अन्य 30.3 प्रतिशत भूमि कृषि के लिए उपलब्ध नहीं है, क्योंकि ये भूमि या तो बंजर है या आवासीय अथवा वाणिज्यिक या दलदली, जो कृषि कार्य के लिए अनुपयुक्त है। परिणाम स्वरूप देश की केवल 50 प्रतिशत भूमि पर ही खेती की जाती है। मृदा के प्रकार। फ़सल की उपज में अच्छी मृदा एक प्रमुख कारक है। मृदा पौधों को पोषण एवं पानी प्रदान करती है। इसमें खनिज, कार्बनिक पदार्थ, पानी, हवा आदि पाए जाते हैं, जिनमें प्रत्येक की अपनी विशेषता है। यथा उर्वरता, गहराई, संगठन एवं संरचना। ये सभी तत्व फ़सल के प्रकार एवं उनकी उत्पादकता को निर्धारित करते हैं। विशाल भूतल एवं विविध उच्चावच विशेषताओं के कारण भारत में विभिन्न प्रकार की मृदाएँ पाई जाती हैं। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परिषद ने इन्हें आठ भागों में विभाजित किया है, जो इस प्रकार हैं। पहला, जलोढ़ मृदा। जलोढ़ मृदा भारत के भूमि क्षेत्र के लगभग एक चौथाई भाग में फैली हुई है एवं देश के कृषि उत्पादन में सर्वाधिक भाग के लिए आधार प्रदान करती है। इस मृदा की संरचना में आंतरिक भाग की महान नदियों एवं तटीय क्षेत्रों में समुद्री लहरों द्वारा लाए गए तलछट का योगदान है। भारत का विशाल मैदान पंजाब से लेकर असम तक समृद्ध जलोढ़ मृदा से बना है। ये मध्य प्रदेश एवं गुजरात की नर्मदा एवं ताप्ती घाटियों, मध्य प्रदेश और ओडिशा की महानदी घाटी, आंध्र प्रदेश की गोदावरी घाटी एवं तमिलनाडु की कावेरी घाटी में भी पाई जाती है। इसके अतिरिक्त महानदी, गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी नदियों के डेल्टाओं में भी ये मृदा पाई जाती है। जलोढ़ मृदा में आमतौर पर नाइट्रोजन एवं जीवाश्म की अपर्याप्तता रहती है, इसलिए इसमें उर्वरक की बराबर आवश्यकता पड़ती है। इस प्रकार की मिट्टी सभी प्रकार के अनाज, दाल, ईख, सब्ज़ी और तिलहन आदि के लिए उपयुक्त है। दूसरी, काली मृदा। काली मृदा मुख्य रूप से दक्कन के पठार में पाई जाती है। ये मुख्यतः कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त है, इसीलिए इसे काली कपासी मृदा भी कहा जाता है। कुछ क्षेत्रों में इसे रेगर भी कहा जाता है। लोहा एवं एल्यूमीनियम के यौगिकों के कारण इसका रंग काला होता है। इस मिट्टी में आमतौर पर नाइट्रोजन, फॉस्फेट एवं कार्बनिक यौगिकों की कमी रहती है, परंतु इसमें पोटाश, चूना, एल्यूमीनियम, कैल्शियम एवं मैग्नीशियम की प्रचुरता रहती है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु के कई क्षेत्रों में पाई जाती है। इस मिट्टी में कपास, मोटे अनाज, तिलहन एवं विभिन्न प्रकार की सब्ज़ियाँ आदि उगाई जाती हैं।
तीसरी, लाल मृदा। लाल मृदा मुख्यतः दक्षिणी प्रायद्वीप में पाई जाती है। इसका विस्तार उत्तर में झांसी, पश्चिम में कच्छ एवं पूर्व में राजमहल की पहाड़ियों तक है। ये मृदा रवेदार एवं कायांतरित चट्टानों से निर्मित है। इसमें लौह एवं मैंगनीज खनिजों की प्रचुरता है, परंतु नाइट्रोजन एवं जीवाश्मों की न्यूनता है, इसीलिए इसमें कृत्रिम खाद की आवश्यकता होती है। ये हल्के गठन एवं छिद्रदार संरचना की होती है। ये मृदा चावल, रागी, तंबाकू एवं सब्ज़ी उत्पादन के लिए उपयुक्त है। चौथा, लेटराइट मृदा। इसका निर्माण मानसूनी जलवायु के विशेष लक्षण, आर्द्र एवं शुष्क मौसम के क्रमिक परिवर्तन के कारण निक्षालन की प्रक्रिया द्वारा होता है। इसमें लौह ऑक्साइड की प्रचुरता रहती है एवं नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश तथा मैग्नीशियम की न्यूनता रहती है। इस प्रकार की मृदा सह्याद्री, पश्चिमी घाट, राजमहल की पहाड़ियों तथा पूर्वी क्षेत्र के पहाड़ी भागों में पाई जाती है। ये मिट्टी कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल, ओडिशा एवं पश्चिम बंगाल के कई क्षेत्रों में भी पाई जाती है। इस प्रकार की मिट्टी चावल, रागी एवं ईख उत्पादन के लिए उपयुक्त है। पांचवी, वन मृदा। वन मृदा में कार्बनिक पदार्थ एवं जीवाश्मों की प्रचुरता होती है। ये हिमालय तथा उत्तर के अन्य पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है। ये मृदा हिमालय, उत्तर के पहाड़ी भागों, सह्याद्री के उच्च शिखरों, पूर्वी घाट, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, मणिपुर, जम्मू कश्मीर तथा हिमाचल प्रदेश के उच्च भागों में भी पाई जाती है। चाय, कहवा, मसाले एवं फलों आदि के उत्पादन के लिए इस प्रकार की मृदा उपयुक्त है। छठा, शुष्क एवं मरुस्थलीय मृदा। उत्तर पश्चिमी भारत के शुष्क एवं अर्धशुष्क क्षेत्रों में इस प्रकार की मृदा पाई जाती है, जिसमें सामान्यतः नाइट्रोजन एवं जीवाश्म की न्यूनता होती है। ये मुख्यतः अरावली श्रृंखला के पश्चिमी क्षेत्रों में पाई जाती है, जिसका विस्तार राजस्थान, हरियाणा एवं पंजाब के कुछ भागों तथा कच्छ के रन तक पाया जाता है। आमतौर पर मरुस्थलीय मृदा अनुर्वर होती है, लेकिन समुचित सिंचाई व्यवस्था एवं कृत्रिम खाद के प्रयोग से इसकी उर्वरता बढ़ाई जा सकती है। सातवां, लवणीय एवं क्षारीय मृदाएँ। लवणीय एवं क्षारीय मृदाएँ राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश एवं बिहार के कुछ भागों में पाई जाती हैं। इसे विभिन्न नामों यथा रेह, ऊसर या कल्लर आदि से भी पुकारा जाता है। ये बिल्कुल अनुर्वर होती हैं, फिर भी इन्हें वैज्ञानिक प्रयासों से उपजाऊ बनाया जा सकता है। आठवीं, दलदली एवं अन्य कार्बनिक मृदाएँ। इस प्रकार की मृदाओं में जीवाश्म, कार्बनिक पदार्थ एवं घुलनशील लवणों की प्रचुरता होती है। इनमें पोटाश एवं फास्फोरस की कमी रहती है। दलदली मिट्टी ओडिशा, बंगाल एवं तमिलनाडु के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। ये मिट्टी उत्तरी एवं मध्य बिहार तथा उत्तर प्रदेश के अल्मोड़ा ज़िले में भी पाई जाती हैं।
फ़सल के मौसम। भारत में तीन मुख्य फसली मौसम पाए जाते हैं, यथा खरीफ, रबी एवं जायद। खरीफ फ़सलें मानसून से संबंधित हैं। ये जून जुलाई में बोई जाती हैं एवं शरद ऋतु, यानी सितंबर अक्टूबर में काटी जाती हैं। खरीफ फ़सलों में मुख्य हैं चावल, ज्वार, बाजरा, रागी, मक्का, ईख, कपास और पटसन। रबी फ़सलें अक्टूबर एवं दिसंबर के मध्य में बोई जाती हैं और अप्रैल तथा मई के बीच काटी जाती हैं। रबी फ़सलों में मुख्य हैं गेहूँ, जौ, दलहन, सरसों, अलसी और अरंडी। पृष्ठ चौहत्तर, जायद ग्रीष्म ऋतु की फ़सल है। चावल, मक्का, सब्ज़ियाँ, सूर्यमुखी एवं मूंगफली आदि इसकी प्रमुख फ़सलें हैं। समुचित सिंचित सुविधा से युक्त क्षेत्रों में प्रतिवर्ष तीन या चार फ़सलें उगाई जाती हैं, जो खरीफ एवं रबी फ़सलों के वर्गीकरण से परे हैं। इसी प्रकार प्रायद्वीपीय भारत के आधे दक्षिणी भाग में शीत ऋतु में उच्च तापक्रम एवं भारी वर्षा के कारण चावल, ज्वार, कहवा आदि की खेती की जाती है, जो खरीफ एवं रबी फ़सल के वर्गीकरण को गलत साबित करती है। फिर भी भारत के अधिकांश भागों में रबी एवं खरीफ अलग अलग फ़सलें हैं। मुख्य फ़सलें। कृषि फ़सलों को दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, यथा खाद्यान्न फ़सलें एवं अखाद्यान्न फ़सलें। खाद्यान्न फ़सलों में मोटे अनाज एवं दलहन आते हैं। मोटे अनाजों में चावल, गेहूँ, ज्वार, बाजरा, मक्का इत्यादि प्रमुख हैं। दलहन में चना, मूंग, मसूर और अरहर प्रमुख हैं। अखाद्यान्न फ़सलों में अधिकतम नकदी फ़सलें शामिल हैं, यथा ईख, कपास, पटसन, तंबाकू इत्यादि। चाय, कहवा, रबड़ को बागाती फ़सलों में शामिल किया जाता है। इनके अतिरिक्त फल, सब्ज़ियाँ, नारियल, काजू इत्यादि उद्यान कृषि संबंधी फ़सलें हैं। इन फ़सलों का बहुतायत मात्रा में उत्पादन करने वाले राज्य इस प्रकार हैं। बाजरा, गुजरात, राजस्थान, जौ, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, इलायची, कर्नाटक, केरल, अरंडी, गुजरात, आंध्र प्रदेश, मिर्च सूखी, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कहवा, कर्नाटक, केरल, धनिया, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कपास, गुजरात, महाराष्ट्र, अदरक, केरल, हिमाचल प्रदेश, चना, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मूंगफली, गुजरात, तमिलनाडु, ग्वार, राजस्थान, हरियाणा, ज्वार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, पटसन, पश्चिम बंगाल, बिहार, अलसी, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मक्का, उत्तर प्रदेश, बिहार, मेस्ता, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, बाजरा, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कलौंजी, ओडिशा, मध्य प्रदेश, धान, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, दलहन यानी खरीफ में राजस्थान, महाराष्ट्र, दलहन, रबी, ओडिशा, मध्य प्रदेश, रागी, कर्नाटक, तमिलनाडु, सरसों व तोरी, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, चावल पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश। कुसुम महाराष्ट्र, कर्नाटक। सोनहेम्प उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तिल उत्तर प्रदेश, राजस्थान। ईख उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। टेपियोका केरल, तमिलनाडु। चाय असम, केरल। तंबाकू महाराष्ट्र, तमिलनाडु। तुर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। गेहूँ उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा। सिंचाई। सभी प्राणियों एवं पौधों के अस्तित्व के लिए जल अनिवार्य है। हिमालय की तराई में अवस्थित होने की वजह से तथा सतपुड़ा अरावली श्रृंखलाओं और दक्कन के पठार की उपस्थिति से भारत में जल संसाधन की प्रचुरता है। सिंचाई के प्रचलित एवं परंपरागत साधन तालाब, कुएँ एवं नहरें हैं। कूप, भारत में कुएँ से सिंचाई करना सिंचाई का एक महत्वपूर्ण प्रकार है। छोटे खेतों के लिए कुएँ उपयुक्त हैं। कुओं से सिंचाई करने वाले प्रमुख राज्य उत्तर प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडु एवं महाराष्ट्र हैं। इन राज्यों में जल स्तर ऊँचा है, मिट्टी मुलायम है और इसीलिए कुएँ आसानी से खोदे जा सकते हैं। भारत में नलकूप भी एक महत्वपूर्ण सिंचाई का साधन है। ये बिजली अथवा डीजल से चलते हैं। फलतः हमारे पशुओं को अधिक श्रम से बचाते हैं। ये उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा एवं पंजाब में आसानी से विकसित किए जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ की मिट्टी में पर्याप्त नमी है। भारत में 48 प्रतिशत सिंचाई कुओं और नलकूपों से की जाती है। तालाब। तालाब भी सिंचाई का एक प्राचीन एवं महत्वपूर्ण स्रोत है। इसका मध्य एवं दक्षिणी भारत विशेषकर आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में बहुत महत्व है। कुल सिंचित भूमि के लगभग आठ प्रतिशत भाग में सिंचाई तालाबों से होती है। नहरें। हमारे देश में नहरें सिंचाई का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन है। प्राचीन हिंदू एवं मुसलमान राजाओं द्वारा कुछ नहरें खुदवाई गईं। अंग्रेज़ी शासनकाल में ज़्यादा नहरें खोदी गईं। आजकल कुछ सिंचित भूमि का लगभग उनचालीस प्रतिशत भाग नहरों द्वारा सींचा जाता है। अधिकांश नहरें उत्तर प्रदेश एवं पंजाब में पाई जाती हैं। दक्कन एवं मध्य प्रदेश में संग्राहक नहरें बनाई गई हैं। दीर्घ, मध्यम एवं लघु सिंचाई परियोजनाएँ। भारत में प्रयुक्त होने वाली सिंचाई योजनाओं को मुख्यतः तीन भागों यथा दीर्घ, मध्यम एवं लघु सिंचाई योजनाओं में विभक्त किया जा सकता है। उन सिंचाई परियोजनाओं को जिनके अंतर्गत दस हज़ार हेक्टेयर से अधिक कृषि योग्य भूमि आती है, दीर्घ परियोजना कहा जाता है। वो परियोजना जिसके अंतर्गत 2000 से 10,000 हेक्टेयर तक कृषि योग्य भूमि आती है, मध्यम परियोजना कहलाती है। वो परियोजना जिसके अंतर्गत 2000 हेक्टेयर से कम कृषि योग्य भूमि आती है, लघु परियोजना कहलाती है। विश्लेषण के उद्देश्य से दीर्घ एवं मध्यम परियोजनाओं की गणना एक साथ की जाती है। इन परियोजनाओं के अंतर्गत बाँध, तटबंध, नहरें एवं इसी प्रकार की कई परियोजनाएँ सम्मिलित होती हैं।
इन परियोजनाओं का निर्माण सरकार या वित्तीय संस्थानों द्वारा प्रदत्त आर्थिक सहायता से किया जाता है, क्योंकि इनके निर्माण में काफ़ी खर्च होता है। दूसरी ओर, लघु सिंचाई परियोजनाएँ भूजल विकास योजनाओं से संबंधित हैं, जैसे कुआँ खोदना, निजी नलकूप निर्माण, गहरे सार्वजनिक नलकूप, संग्रहण तालाब, उन्नत सिंचाई परियोजना। ये मुख्यतः जन योजनाएँ हैं, जिन्हें वैयक्तिक व सहकारी प्रयास से लागू किया जाता है। इनके लिए आर्थिक सहायता संस्थागत साधनों द्वारा प्रदान की जाती है। कुछ बड़ी सिंचाई एवं बहुउद्देशीय परियोजनाएँ। बरगी परियोजना, मध्य प्रदेश। ये एक बहुउद्देशीय परियोजना है जिसके अंतर्गत जबलपुर ज़िले में बरगी नदी पर बाँध बनाया गया है और वाम तट नहर निकाली गई है। व्यास, हरियाणा, पंजाब एवं राजस्थान का संयुक्त उपक्रम। इसके अंतर्गत व्यास सतलज संपर्क नहर एवं पोंग में एक ब्यास बाँध निर्मित किया गया है। भद्रा परियोजना, कर्नाटक। भद्रा नदी के ऊपर एक बहुउद्देशीय परियोजना है। भाखड़ा नंगल परियोजना, हरियाणा, पंजाब एवं राजस्थान की संयुक्त परियोजना। ये भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है, जिसके अंतर्गत भाखड़ा में सतलज नदी के ऊपर गुरुत्व बाँध बनाया गया है। साथ ही नंगल बाँध, नंगल जल विद्युत केंद्र, भाखड़ा बाँध पर दो शक्ति गृह तथा गंगूवाल एवं कोटला में दो विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है। भीमा परियोजना, महाराष्ट्र। इसके अंतर्गत दो बाँध हैं, जिनमें से एक पूना ज़िले में फागने के पास पावना नदी पर एवं दूसरा शोलापुर ज़िले में उज्जैनी के निकट कृष्णा नदी पर अवस्थित है। चंबल परियोजना, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान की संयुक्त परियोजना। इस परियोजना के अंतर्गत गांधी सागर बाँध, राणा प्रताप सागर और बाँध और जवाहर सागर बाँध का निर्माण किया गया है। दामोदर घाटी परियोजना, पश्चिम बंगाल और बिहार। पश्चिम बंगाल और बिहार में संयुक्त रूप से सिंचाई की सुविधाओं के विकास, जल विद्युत उत्पादन और बाढ़ नियंत्रण इत्यादि को ध्यान में रखकर ये बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना शुरू की गई। इसके अंतर्गत तिलैया, मैथन और पंचेत में जल शक्ति केंद्रों, दुर्गापुर में बैराज और बोकारो, चंद्रपुरा एवं दुर्गापुर में तापीय शक्ति गृहों की स्थापना की गई है। पृष्ठ पिचहत्तर, इस पर विज्ञापन दिया गया है। पृष्ठ छिहत्तर। इस परियोजना का संचालन दामोदर नदी घाटी कॉरपोरेशन के द्वारा किया जाता है। दुलहस्ती शक्ति परियोजना, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ क्षेत्र में चेनाब नदी पर 390 मेगावाट का शक्ति गृह बनाया गया है। इस परियोजना पर उन्नीस सौ इक्यासी में कार्य आरंभ हुआ। 15 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने इसकी आधारशिला रखी थी। कश्मीरी उग्रवादियों द्वारा अपहरण एवं हत्या की धमकियों के कारण इस परियोजना का कार्य लंबे समय तक बाधित रहा, जिसके कारण इसके निर्माण में काफ़ी समय लगा।
फरक्का परियोजना, पश्चिम बंगाल। कोलकाता बंदरगाह के संरक्षण, उचित रखरखाव एवं हुगली में जल परिवहन को विकसित करने के उद्देश्य से इस परियोजना का निर्माण किया गया। इसके अंतर्गत फरक्का में गंगा नदी पर एक बैराज बनाया गया है तथा जंगीपुर में भगीरथी पर भी एक बैराज बनाया गया है। इसके अलावा फरक्का में गंगा से एक फीडर चैनल निकालकर इसे जंगीपुर बैराज के नीचे भगीरथी से जोड़ दिया गया है। गंडक परियोजना, बिहार एवं उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना। नेपाल भी इस परियोजना से सिंचाई एवं विद्युत लाभ प्राप्त करता है। घाट प्रभा परियोजना, कर्नाटक। बेलगाम एवं बीजापुर जिलों में घाट प्रभा नदी के ऊपर ये परियोजना स्थापित है। हासदेव बांगो परियोजना, मध्य प्रदेश। ये हासदेव बांगो परियोजना का तृतीय चरण है। इसके अंतर्गत हासदेव नदी पर पत्थर का बाँध बनाया जाएगा। इस परियोजना का प्रथम एवं द्वितीय चरण बहुत हद तक पूरा हो चुका है। हीराकुंड, ओडिशा। भारत का सबसे लंबा बाँध हीराकुंड महानदी पर निर्मित है। जायकवाड़ी परियोजना, महाराष्ट्र। गोदावरी नदी के ऊपर पत्थर का एक उत्प्लव मार्ग बनाया गया है। कहलगांव परियोजना, बिहार। 840 मेगावाट वाली कहलगांव सुपर तापीय शक्ति परियोजना राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एवं रूसी राज्य उद्यम विदेशी आर्थिक संघ की एक संयुक्त परियोजना है। इसका अधिग्रहण 12 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को किया गया। तब से ये वाणिज्यिक संक्रिया में संलग्न है। काकरापाड़ा परियोजना, गुजरात। सूरत ज़िले में काकरापाड़ा में निकट ताप्ती नदी के ऊपर इस परियोजना का निर्माण किया गया है। कंगसाबती परियोजना, पश्चिम बंगाल। इस परियोजना के अंतर्गत कंगसाबती एवं कुमारी नदियों पर बाँध निर्माण की योजना है। करजन परियोजना, गुजरात। भरूच जिला के नंदू तालुका में जीतगढ़ नगांव के निकट करजन नदी पर बाँध बनाया गया है। कोसी परियोजना, बिहार। एक बहुउद्देशीय परियोजना जो बिहार एवं नेपाल को लाभ पहुंचाती है। कोवना परियोजना, महाराष्ट्र। इसे 880 मेगावाट क्षमता के एक शक्ति गृह के साथ कृष्णा नदी की एक सहायक नदी पर निर्मित किया गया है। ये मुंबई पुणे औद्योगिक क्षेत्र को बिजली की आपूर्ति करती है। कृष्णा परियोजना, महाराष्ट्र। इस परियोजना के अंतर्गत धोम गाँव में कृष्णा नदी पर धोम बाँध और सतना ज़िले में कन्हार गाँव में वरना नदी पर कन्हार बाँध बनाया गया है। कुकदी परियोजना, महाराष्ट्र। इसके अंतर्गत पाँच संग्राहक बाँध यथा योदगांव, मानिकदोही, डिम्ब, वदाज एवं पिंपल गाँव जोग निर्मित किए गए हैं। नहर प्रणाली के अंतर्गत आते हैं। पहला, कुकदी वाम तट नहर, दूसरा, डिम्ब वाम तट नहर, तीसरा, डिम्ब दायां तट नहर, चौथा, मीना फीडर और पांचवा, मीना शाखा।
कुंदोह परियोजना, ये तमिलनाडु में है, जिसकी आरंभिक क्षमता 425 मेगावाट थी, इसे बढ़ाकर 535 मेगावाट कर दिया गया है। वाम तट घाघरा नहर, उत्तर प्रदेश। गिरिजा बाँध के घाघरा नदी की बाईं तट एवं सरयू नदी की संपर्क नहर। सरयू के ऊपर एक बाँध भी बनाया गया है। मध्य गंगा नहर, उत्तर प्रदेश। बिजनौर ज़िले में गंगा के ऊपर स्थापित एक बाँध। महानदी डेल्टा योजना, ओडिशा। हीराकुंड संग्राहक से मुक्त पानी का इस्तेमाल करने के लिए इस योजना को कार्यरूप दिया गया है। महानदी संग्राहक परियोजना, मध्य प्रदेश। इसके तीन चरण हैं। पहला, भिलाई इस्पात को जल आपूर्ति के लिए रविशंकर सागर परियोजना एवं फीडर नहर प्रणाली तथा सुदूर गाँव में संदूर बाँध। दूसरा, महानदी फीडर नहर का विस्तार तथा तीसरा, पेयरी बाँध। माही परियोजना, गुजरात। दो चरणों वाली परियोजना, जिसका पहला भाग वाना कबोरी गाँव के निकट माही नदी पर एवं दूसरा भाग कदना के निकट माही नदी पर है। मालप्रभा परियोजना, कर्नाटक। बेलगाम जिला में मालप्रभा नदी पर निर्मित एक बाँध। मयूराक्षी परियोजना, पश्चिम बंगाल। एक सिंचाई एवं जल विद्युत परियोजना जिसमें कनाडा बाँध है। नागार्जुन सागर, आंध्र प्रदेश। हैदराबाद से 44 किलोमीटर दूर नंदीकोना गाँव के निकट कृष्णा नदी पर स्थित। पनम परियोजना, गुजरात। पंचमहल ज़िले में कोल्डेजार गाँव के निकट पनम नदी के ऊपर पत्थर से बना एक गुरुत्व बाँध। परमबिकुलम अलियार, तमिलनाडु एवं केरल का संयुक्त उपक्रम। अनामलाई पहाड़ियों की छह नदियों एवं मैदानी भाग की दो नदियों का समन्वित नियंत्रण। पोचमपद, आंध्र प्रदेश। गोदावरी नदी पर स्थित। पोंग बाँध, पंजाब। व्यास नदी पर निर्मित ये एक महत्वपूर्ण जल विद्युत परियोजना है। राजस्थान नहर, राजस्थान। ये परियोजना पोंग बाँध से मुक्त पानी का उपयोग करती है एवं राजस्थान के उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों को सिंचाई की सुविधाएँ प्रदान करती है। इसके अंतर्गत राजस्थान फीडर नहर पहले एक सौ सड़सठ किलोमीटर पंजाब एवं हरियाणा में तथा शेष सैंतीस किलोमीटर राजस्थान में एवं 445 किलोमीटर लंबी राजस्थान मुख्य नहर जो पूरी तरह राजस्थान में है, ये दो नहर प्रणालियाँ आती हैं। रामगंगा, उत्तराखंड। गढ़वाल ज़िले में गंगा की सहायक नदी रामगंगा के ऊपर एक बाँध का निर्माण किया गया है। ये योजना मध्य एवं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बाढ़ को नियंत्रित करती है, साथ ही दिल्ली जल आपूर्ति योजना को जल उपलब्ध कराती है। रणजीत सागर बाँध, थेन बाँध, पंजाब। रावी नदी पर निर्मित देश का सबसे ऊँचा बाँध, जिससे पंजाब, हरियाणा व जम्मू कश्मीर लाभान्वित होते हैं। रिहंद परियोजना, उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश। उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश की सीमाओं पर स्थित ये परियोजना मानव निर्मित सबसे बड़ी झील है। यहाँ वार्षिक 300 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाता है।
साबरमती, गुजरात। मेहसाना ज़िले में धारी गाँव के समीप साबरमती पर एक भंडारण बाँध बनाया गया है। साथ ही अहमदाबाद के निकट वासना बाँध बनाया गया है। सलाला परियोजना जम्मू कश्मीर। ये जम्मू कश्मीर में है। ढाई किलोमीटर लंबी टेल रेस सुरंग के निर्माण से 690 मेगावाट वाली सलाल परियोजना प्रथम और द्वितीय चरण 6 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को पूर्णतया क्रियाशील हो गई। शारदा सहायक, उत्तर प्रदेश। घाघरा नदी पर एक बैराज, शारदा नदी पर एक संपर्क नहर, एक बैराज तथा गोमती व सई पर दो जल नलिकाओं की एक फीडर नहर। शरावती परियोजना कर्नाटक। ये जोग फॉल्स पर स्थित है, जिसकी क्षमता आठ सौ इक्यानवे मेगावाट है। ये मुख्यतः बंगलौर के औद्योगिक क्षेत्र और गोवा तथा तमिलनाडु को विद्युत आपूर्ति करती है। सोन उच्च स्तरीय नहर बिहार। सोन बैराज परियोजना का एक विस्तार है। तवा परियोजना, मध्य प्रदेश। नर्मदा की सहायक नदी तवा नदी पर बनी ये परियोजना होशंगाबाद ज़िले में स्थित है। टिहरी बाँध परियोजना, उत्तराखंड। टिहरी जिला में भगीरथी नदी पर मिट्टी एवं चट्टान से निर्मित बाँध। तुंगभद्रा परियोजना, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश की संयुक्त परियोजना, तुंगभद्रा नदी पर स्थित। पृष्ठ सतहत्तर। उकाई परियोजना, गुजरात। उकाई ग्राम के समीप ताप्ती नदी पर बनी एक बहुउद्देशीय परियोजना। उच्च कृष्णा परियोजना, कर्नाटक। इस परियोजना के अंतर्गत कृष्णा नदी पर नारायणपुर में एवं अलमाटी में बांधों का निर्माण किया गया है। उच्च पेनगंगा परियोजना, महाराष्ट्र। यवतमाल ज़िले के ईसापुर में पेनगंगा नदी एवं परभनी ज़िले के सपली में रायधु नदी पर दो भंडारण बाँध बनाए गए हैं। उरी शक्ति परियोजना, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के बारामूला ज़िले की उरी तहसील में झेलम नदी पर अवस्थित ये परियोजना 480 मेगावाट जल विद्युत उत्पन्न करती है। इस परियोजना को 13 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को राष्ट्र को समर्पित किया गया। वनस्पति एवं वन। भारत के प्राकृतिक संसाधनों में वनस्पतियों एवं वनों का उल्लेखनीय स्थान है। वन नवीकरणीय स्रोत हैं और आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। वे पर्यावरण को साफ़ रखने में भी महती भूमिका निभाते हैं। दिसंबर 2015 में फॉरेस्ट सर्वे ऑफ़ इंडिया द्वारा जारी India state of forest report 2015 के अनुसार भारत के पास उनासी दशमलव बयालीस मिलियन हेक्टेयर्स वन संपदा है, अर्थात देश का 24.16 प्रतिशत भूभाग वन्य क्षेत्र के अधीन है। ये रिपोर्ट दो वर्ष में एक बार प्रकाशित की जाती है। वनों के प्रकार।
विभिन्न जलवायविक स्थिति, मृदा के प्रकार एवं उच्चावच विशेषताओं के कारण भारत के भिन्न भिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार के वन पाए जाते हैं। भारत को पाँच बड़े वनस्पति क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है, जो इस प्रकार हैं। पहला, उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। दूसरा, उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन। तीसरा, शुष्क कटीले वन। चौथा, ज्वारीय वन। और पांचवा, हिमालय क्षेत्र के पर्वतीय वन। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। इस प्रकार के वन 200 से सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं, जहाँ वर्ष भर आर्द्रता की मात्रा 70 प्रतिशत से अधिक तथा तापक्रम सम रहता है। वनस्पति घनी होती है एवं वृक्ष लगभग 60 मीटर या अधिक ऊँचे होते हैं। इस प्रकार के अधिकांश वन पश्चिमी घाट के 500 से 1500 मीटर ऊँचे अक्षांशों पर पाए जाते हैं। उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में भी ऐसे वन पाए जाते हैं। अर्ध सदाबहार वन। ये वन पश्चिम बंगाल, ओडिशा, पश्चिमी घाट एवं भारत के अन्य उत्तर पूर्वी क्षेत्रों के सदाबहार वनों के सापेक्षतः शुष्क भागों में पाए जाते हैं। ये वन 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इन वनों के वृक्ष कठोर एवं लंबे होते हैं। वनस्पति घनी होती है एवं आरंभिक विकास सघन होता है। बाँस, एबोनी और रबड़ के वृक्ष इस क्षेत्र के लिए आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण हैं, परंतु इनका कठिन दोहन इन्हें न्यून वाणिज्यिक उपयोग के लायक ही छोड़ता है। उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन। इस प्रकार के वन 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले प्रदेश में पाए जाते हैं। इन्हें मानसून वन भी कहते हैं। इनका विस्तार उत्तर में शिवालिक श्रृंखला से प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिमी घाटों के पूर्वी किनारों तक पाया जाता है। इन वनों में ग्रीष्म ऋतु के दौरान छह से आठ सप्ताह तक पतझड़ का समय होता है, परंतु प्रत्येक प्रजाति के वृक्षों की पतझड़ की अवधि अलग होती है। अतः ऐसे वनों में साल भर हरियाली होती है। इस वन में साल व सागौन के वृक्ष काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। अन्य महत्वपूर्ण वृक्ष शीशम, चंदन, पलास, शहतूत, महुआ आदि हैं, जो आर्थिक रूप से उपयोगी हैं। शुष्क कंटीले वन। इस प्रकार के वन 80 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले शुष्क क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ये वन पश्चिमी पंजाब, दक्षिण पश्चिमी हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश के कुछ भागों एवं दक्कन के शुष्क भागों में पाए जाते हैं। इसके वृक्ष छोटी छोटी झाड़ियों के रूप में होते हैं। खजूर, कीकर एवं बबूल के पेड़ों की जड़ें गहरी होती हैं एवं वृक्ष में कांटे पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त खेजड़ा, खैर और नागफनी आदि पाए जाते हैं। ज्वारीय वन। ज्वारीय नदियों के डेल्टाओं यथा महानदी तथा गंगा के डेल्टाओं में इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। मैंग्रोव एवं सुंदरी इस वन के प्रमुख वृक्ष हैं। गंगा डेल्टा में स्थित सुंदरवन के मैंग्रोव वन में बंगाल टाइगर पाए जाते हैं और इस वन क्षेत्र का नामकरण यहाँ पाए जाने वाले सुंदरी वृक्ष के नाम पर किया गया है।
इन वनों से जलावन की लकड़ियाँ एवं चमड़ा रंगने के पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं। हिमालय क्षेत्र के पर्वतीय वन। हिमालय क्षेत्र में ऊंचाई की विभिन्नता के अनुसार भिन्न प्रकार के वन पाए जाते हैं। शिवालिक क्षेत्र उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वनों से आच्छादित हैं, जहाँ साल, सागवान, रोजवुड के वृक्ष पाए जाते हैं। अधिक ऊंचाई पर सदाबहार वन पाए जाते हैं और ऊँचे अक्षांशों पर यानी 1600 से 3300 मीटर की ऊंचाई पर शंक्वाकार पत्तों वाले वृक्ष पाए जाते हैं, जिनमें साल, ओक, लाटेल, एल्डर, लॉरेल, स्प्रूस, चीड़, देवदार आदि प्रमुख हैं। 3500 मीटर से अधिक ऊंचाई पर अल्पाइन वनस्पति मिलती है, जिनमें सवाई घास, मरकट एवं झाऊ की घनी झाड़ियाँ प्रमुख हैं। इससे ऊपर नंगे, हिमाच्छादित पर्वतीय क्षेत्र हैं। सामाजिक वानिकी। सामाजिक वानिकी के सिद्धांत को न केवल पहचान मिली है, बल्कि सरकार ने इसे स्वीकार भी कर लिया है। इस योजना को बड़े पैमाने पर लागू किया जा रहा है। इसका उद्देश्य न केवल जलावन, चारा एवं अन्य वन उत्पादों की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करना है, बल्कि पर्यावरण संतुलन को भी अक्षुण्ण बनाना है। इसके लिए सामुदायिक भूभागों एवं कृषि के लिए अनुपयुक्त भूमि पर वनारोपण को प्रोत्साहन दिया जाता है। कृषि वनों का प्रचलन हमारे यहाँ निजी जमीनों, उनकी सीमाओं पर पहले से ही है, परंतु सामाजिक वानिकी के अंतर्गत तीन प्रमुख योजनाओं पर बल दिया जाता है, यथा पहला, बेकार पड़ी ज़मीन पर मिश्रित पौधारोपण, दूसरा, अवक्रमित वनों में पुनः वृक्षारोपण, तीसरा, वृक्ष छायित पट्टियों की स्थापना। इस प्रकार सामाजिक वानिकी के तहत व्यर्थ पड़ी ज़मीन पर अवक्रमित वनों में एवं सामुदायिक ज़मीन पर नए नए वृक्ष लगाकर वन्य उत्पादों, चारा आदि की पर्याप्तता सुनिश्चित की जाती है। सामाजिक वानिकी योजनाओं के अंतर्गत ईंधन और चारे की आपूर्ति तेज़ी से बढ़ाने के उद्देश्य से लकड़ियों का बागानी उत्पादन किया जाता है। वन्य जीवन। जनसंख्या के उच्च घनत्व और मानवीय अधिवास के निरंतर प्रसार के बावजूद भारत में अभी पशुओं की 350, पक्षियों की 12000 तथा कीटों, मत्स्यों एवं सरीसृपों की 30,000 प्रजातियाँ हैं। यहाँ पाए जाने वाले अधिकांश वन्य जीव विशिष्ट हैं एवं विश्व में अन्यत्र नहीं पाए जाते। विशेष प्रकार के स्वाम्प हिरण सिर्फ़ भारतीय वनों में मिलते हैं। चौसिंगा, कश्मीरी बारहसिंगा एवं नीलगाय केवल भारत व पाकिस्तान में पाए जाते हैं। चितकबरा चीतल, जो सबसे खूबसूरत हिरण है, भारत में ही मिलता है। काला सांभर केवल भारत व पाकिस्तान में मिलता है। एक सिंगा गैंडा भारत एवं नेपाल के अतिरिक्त कहीं नहीं पाया जाता है। भारतीय सिंह दक्षिण अफ्रीका के बाहर केवल यहीं पाए जाते हैं। भारतीय जंगली सांड वास्तव में जंगली सांड बाइसन नहीं है, बल्कि भारत में पाए जाने वाले जंगली बैल की एक प्रजाति गौर है।
राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्य जीव अभ्यारण्य। सुंदर वस्तु एवं प्रकृति की देन के रूप में वन्य जीव के संरक्षण की अवधारणा स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय जनमानस में उभरी। उनकी सुरक्षा के लिए कई योजनाओं को लागू किया गया ताकि अनुपम प्रजातियाँ लुप्त न हो जाएँ। भारत के कुछ चुने हुए क्षेत्रों में बाघों को सुरक्षित रखने एवं उनकी संख्या बढ़ाने के उद्देश्य से बाघ परियोजना की शुरुआत की गई। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम 1972 के द्वारा खतरे में पड़ी प्रजातियों की सुरक्षा एवं उनके संरक्षण पर अमल किया जाता है। वर्तमान में भारत में 103 राष्ट्रीय उद्यान, पाँच वन्य जीव अभ्यारण्य एवं उनचास बाघ सुरक्षित क्षेत्र हैं। यहाँ केंद्र व राज्य सरकारों तथा स्वयंसेवी संस्थाओं के अथक प्रयास से वन्य जीवों की सुरक्षा एवं उनके संरक्षण की व्यवस्था सुनिश्चित की जाती है। पृष्ठ अठहत्तर। प्रत्येक वर्ष के अक्टूबर माह के प्रथम सप्ताह में वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है। भारतीय वन्यजीव बोर्ड वन्य जीव संरक्षण के लिए उत्तरदायी है एवं इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं। बाघ परियोजना। केंद्र सरकार द्वारा 1 अप्रैल 1973 को बाघ परियोजना कार्यक्रम प्रारंभ किया गया, जिसके उद्देश्य इस प्रकार हैं। पहला, वैज्ञानिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, सौंदर्य एवं पर्यावरण संबंधी मूल्यों के लिए भारत में बाघों की एक निश्चित संख्या को बनाए रखना। दूसरा, लोगों के लाभ, शिक्षा एवं मनोरंजन के लिए जैविक महत्व के इन क्षेत्रों का राष्ट्रीय धरोहर के रूप में संरक्षण करना। इन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए बाघ सुरक्षित क्षेत्रों की स्थापना की गई है। बाघ परियोजना ने इस आकर्षक जीव की संख्या को बढ़ाने में उल्लेखनीय सहायता की है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा 20 जनवरी 2015 को दी गई जानकारी के अनुसार भारत में 2010 के मुकाबले बाघों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। 2010 में जहाँ 1706 बाघ थे, वहीं 2014 में इनकी संख्या 30.5 प्रतिशत बढ़कर 2226 हो गई। पर्यावरण मंत्री द्वारा दी गई नवीनतम जानकारी के अनुसार वर्ष 2016 में ये संख्या 2500 तक हो गई। राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्यजीव उद्यान, अभयारण्य। बांधवगढ़ राष्ट्रीय पार्क, शहडोल, मध्य प्रदेश। बांदीपुर राष्ट्रीय पार्क, मैसूर, कर्नाटक। बन्नरघट्टा राष्ट्रीय पार्क, बेंगलुरु, कर्नाटक। बोरीवली राष्ट्रीय पार्क, मुंबई, महाराष्ट्र। चंद्रप्रभा अभयारण्य, वाराणसी, उत्तर प्रदेश। कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क, नैनीताल, उत्तराखंड। दचीगाम अभयारण्य, श्रीनगर, जम्मू कश्मीर। दुधवा राष्ट्रीय पार्क, लखीमपुर खीरी, उत्तर प्रदेश।
इरविकुलम राजमल्ले राष्ट्रीय पार्क इदुक्की, केरल। घाना पक्षी विहार भरतपुर, राजस्थान। दुधवा राष्ट्रीय पार्क लखीमपुर खीरी, उत्तर प्रदेश। घाटप्रभा पक्षी विहार बेलगाम, कर्नाटक। गिर राष्ट्रीय पार्क जूनागढ़, गुजरात। गुयंडी राष्ट्रीय पार्क चेन्नई, तमिलनाडु। हजारीबाग राष्ट्रीय पार्क हजारीबाग, झारखंड। जल्दापाड़ा अभ्यारण्य जलपाईगुड़ी, पश्चिम बंगाल। कान्हा राष्ट्रीय पार्क मांडला, छत्तीसगढ़। काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क जोरहट, असम। खंगचंद जेंदा राष्ट्रीय पार्क गंगटोक, सिक्किम। कुट्टरी क्रीड़ा अभ्यारण्य बस्तर, छत्तीसगढ़। मानसबाग अभ्यारण्य बारपेटा, असम। मेलापट्टू पक्षी विहार नेल्लोर, आंध्र प्रदेश। मदुमलाई अभ्यारण्य नीलगिरी, तमिलनाडु। नागरहोल राष्ट्रीय पार्क कुर्ग, कर्नाटक। नल सरोवर पक्षी विहार अहमदाबाद, गुजरात। नवगांव राष्ट्रीय पार्क भंडारा, महाराष्ट्र। पलामू बाघ अभ्यारण्य डाल्टनगंज, झारखंड। पेंच राष्ट्रीय पार्क नागपुर, महाराष्ट्र। पेरियार विहार इदुक्की, केरल। रंगनथिट्टू पक्षी विहार मैसूर, कर्नाटक। रणथंबौर बाघ अभ्यारण्य सवाई माधोपुर, राजस्थान। रोहिया राष्ट्रीय पार्क कुल्लू, हिमाचल प्रदेश। शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क शिवपुरी, मध्य प्रदेश। सिमिलीपाल बाघ अभ्यारण्य मयूरभंज, ओडिशा। सुल्तानपुर पक्षी विहार गुड़गांव, हरियाणा। सुंदरवन बाघ अभ्यारण्य चौबीस परगना, पश्चिम बंगाल। तदोबा राष्ट्रीय पार्क चंद्रपुर, महाराष्ट्र। वालवादर राष्ट्रीय पार्क भावनगर, गुजरात। भारत की खनिज संपदा। भारत खनिज संसाधन में धनी है एवं एक औद्योगिक शक्ति बनने की क्षमता रखता है। इसके पास लौह अयस्क एवं कोयले का विशाल भंडार है तथा खनिज तेल की एक अच्छी मात्रा है। इसके अतिरिक्त भारत में बॉक्साइट का पर्याप्त भंडार है एवं अभ्रक पर तो लगभग एकाधिकार है। ये सभी मिलकर भारत को एक स्वावलंबी आधुनिक औद्योगिक राष्ट्र बनाने की क्षमता रखते हैं। निसंदेह भारत में अभी भी टिन, शीशा, जस्ता, निकेल, पेट्रोलियम आदि खनिजों का अभाव है, परंतु खनिज संपदा की खोज संबंधी प्रयासों से आशातीत परिणाम सामने आ रहे हैं तथा नए खनिजों का पता लग रहा है। फिर भी भारत के खनिज संसाधन असमान रूप से वितरित हैं। उत्तरी भारत के विशाल मैदान में आर्थिक खनिजों का सर्वथा अभाव है। दूसरी ओर प्रायद्वीपीय भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के ओडिशा एवं झारखंड में खनिजों का विपुल भंडार है। इन क्षेत्रों में भारत के कुल कोयला भंडार का तीन चौथाई भाग पाया जाता है। साथ ही यहाँ लौह अयस्क, मैंगनीज, अभ्रक, बॉक्साइट एवं रेडियोधर्मी खनिजों का पर्याप्त भंडार है। प्रायद्वीपीय भारत के अन्य भागों के अलावा राजस्थान एवं असम में भी यत्र तत्र खनिज बिखरे हुए हैं। नीचे कुछ खनिजों के नाम तथा उन राज्यों के नाम जहाँ ये सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं दिए गए हैं।
धात्विक खनिज। Antimony, Punjab, Karnataka. Bauxite, Bihar, Madhya Pradesh, Gujarat. Chromite, Odisha, Maharashtra. कोयला, झारखंड, पश्चिम बंगाल। तांबा, झारखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश। डायस्पोर, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। सोना, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। लोहा, गोवा, मध्य प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। सीसा, राजस्थान, आंध्र प्रदेश। Lignite, Tamil Nadu, Gujarat. Manganese, Odisha, Madhya Pradesh, Karnataka, Maharashtra. Nickel, Odisha. प्राकृतिक गैस, असम, गुजरात, महाराष्ट्र, ओडिशा, तमिलनाडु। पेट्रोलियम, असम, गुजरात। चांदी, राजस्थान, बिहार, कर्नाटक। टिन, बिहार। टंगस्टन, राजस्थान, पश्चिम बंगाल। यूरेनियम, केरल, बिहार, राजस्थान। जस्ता, राजस्थान। अधात्विक खनिज। एस्बेस्टस, आंध्र प्रदेश, बिहार। बॉल मृदा, आंध्र प्रदेश, राजस्थान। बेराइट्स, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। कैल्साइट, राजस्थान, गुजरात। चीनी मिट्टी, राजस्थान, पश्चिम बंगाल। कोरंडम, कर्नाटक, महाराष्ट्र। हीरा, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश। डोलोमाइट, मध्य प्रदेश, ओडिशा। फेल्सपार, राजस्थान, तमिलनाडु। अग्नि सह मिट्टी, Bihar, Gujarat. Fluorite, Gujarat, Rajasthan. Graphite, Odisha, Rajasthan. Gypsum, Rajasthan, Andhra Pradesh. Kyanite, Bihar, Maharashtra. चूना पत्थर, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु। मैग्नेटाइट, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। संगमरमर, राजस्थान। अभ्रक, झारखंड, राजस्थान, आंध्र प्रदेश। गेरू, राजस्थान, मध्य प्रदेश। पायराइट्स, बिहार। गंधक, तमिलनाडु। स्फटिक, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। क्वार्ट्जाइट, ओडिशा, बिहार। सिलिका बालू, उत्तर प्रदेश, गुजरात। सिल्मेनाइट, महाराष्ट्र, मेघालय। पृष्ठ उनासी।